हेलो गाइस, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं ragda patties chaat. Recipe पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाएं। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले रगड़ा बना लेते हैं। तो मैं यहाँ एक कटोरी मटर को 7 से 8 घंटे के लिए भिगो दी थी। आप चाहें तो पूरी रात के लिए भी इसे भिगो के रख सकते हैं। अब इसे कुकर में निकाल लेंगे, साथ में पानी डाल देंगे। तो पानी उतना ही डालेंगे जितने में रगड़ा अच्छे से डूब जाए। तो ये देखिए रगड़ा अच्छे से डूब चुका है, तो इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी और 1 छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, मिला देंगे इसे। अब कुकर का लीड लगा देंगे। अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। अब गैस का फ्लेम ऑन करके इसे हाई फ्लेम पे 1 विसिल आने तक और फिर गैस का फ्लेम लो करके 3 विसिल आने तक पका लेंगे। तो हाई फ्लेम पे 1 विसिल आ चुका है, तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो 3 विसिल आ चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और कुकर को अपने से ठंडा होने देंगे। कुकर हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो चेक कर लेते हैं रगड़ा को। तो ये देखिए गाइस, रगड़ा बहुत अच्छे से हो चुका है। मैं चेक करके भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, इसे हल्का मैश कर लेंगे। तो ये हो चुका है। अब आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। इधर मैं पैटीज बनाने के लिए 4 बड़े साइज का बॉयल आलू ले ली हूँ। इसे सबसे पहले कद्दूकस कर लेंगे। इसमें आलू के छोटे छोटे चंक्स नहीं होने चाहिए। तो गाइस आलू को बॉयल करके आलू को अच्छे से ठंडा कर लें, उसके बाद ही इसे कद्दूकस करें। तो ये हो चुका है। अब इसमें मसाले मिला देंगे। तो गाइस मैं यहाँ एक बड़े साइज की आलू के लिए 1 छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर ली हूँ, मतलब टोटल 4 छोटे चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर की जगह 4 छोटे चम्मच अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, आधी चम्मच Garam Masala, आधी चम्मच Amchur Powder, लगभग 2 टेबलस्पून धनिया पत्ता और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। तो गाइस अगर आप लोग गर्म आलू का इस्तेमाल करेंगे तो कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट का इस्तेमाल ज़्यादा करना पड़ेगा, इसलिए ठंडे आलू का ही इस्तेमाल करें। तो ये हो चुका है। अब हाथों को क्लीन कर लेते हैं। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसकी पैटीज बना लेंगे। तो जितने साइज का पैटीज आप लोग बनाना चाहते हैं उसके साइज का पैटीज बना लेंगे। ये देखिए, तो सारे पैटीज बन के रेडी हो चुका है। अब चलिए आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। अब छोला में तड़का लगा देते हैं। तो पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और जब ऑयल गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और 1 पिंच हींग डाल देंगे। तो ये देखिए गाइस, जीरा हमारा हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून जीरा पाउडर डाल देंगे और मसालों को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम लो ही रखें, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। तो मसाला हमारा हो चुका है। अब इसमें बॉयल किया हुआ रगड़ा डाल देंगे।
मिला देंगे इसे मसालों के साथ। अब इसमें कुछ और सूखे मसाले मिला देंगे। तो आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच Amchur Powder, आधी छोटी चम्मच Garam Masala, इसे भी मिला देंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक का इस्तेमाल थोड़ा कम ही करेंगे क्योंकि रगड़ा को बॉयल करते वक्त भी मैं नमक ऐड की थी। अब इसे हाई फ्लेम पे एक बॉयल आने देंगे। तो एक बॉयल आ चुका है। तो अब इसमें फ्रेश कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल देंगे और धनिया पत्ता डालने के बाद इसे 1 मिनट के लिए लो फ्लेम पे और पका लेना है। तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे कवर करके 1 मिनट के लिए पकने रख देंगे। तो ये देखिए गाइस, रगड़ा बनके हमारा रेडी हो चुका है और इसकी कंसिस्टेंसी भी यही होनी चाहिए क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है। अब पैटीज़ को सेक लेते हैं। तो तवा हमारा गर्म हो चुका है, इस पर ऑयल डाल देंगे। ऑयल को फैला लेना है तवा पे अच्छे से। अब इस पर एक एक करके पैटीज़ रख देंगे और इसे दोनों साइड से अच्छा गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। पलट देते हैं इसे। तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही सेकेंगे, हाई फ्लेम पे इसे नहीं सेकना है। गाइस, ये पैटीज़ बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और डिलीशियस बनके तैयार होती है। एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए दोनों साइड से अच्छा गोल्डन कलर का हो चुका है। अब एक पैटीज़ को प्रेस करते हुए चिपटा करेंगे। जैसे ठेले वाले भैया सर्व करते टाइम करते हैं ना, सेम वैसे ही इसे भी सेक लेना है। तो लो फ्लेम पे ही इसे सेक लेंगे कुछ देर के लिए। इस तरह से प्रेस करते हुए सेकेंगे। ये देखिए, सेम प्रोसेस से दूसरा पैटीज भी सेक लेंगे। तो ये देखिए गाइस, दोनों बन के रेडी हो चुका है। अब चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। सबसे पहले एक सर्विंग प्लेट में रगड़ा को ले लेंगे और इसके ऊपर पैटीज रख देंगे। इसके ऊपर फेंटी हुई फ्रेश दही डाल देंगे। तो गाइस, दही में कुछ भी नहीं है, बिल्कुल प्लेन दही है ये। इमली की खट्टी मीठी चटनी डाल देंगे इसके ऊपर। धनिया और पुदीने की हरी चटनी डाल देंगे। तो गाइस, मैं दोनों चटनी की रेसिपी ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। कटा हुआ प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे इसके ऊपर, पर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को स्किप कर दें। कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला, भुना हुआ जीरा पाउडर, भुना हुआ लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा भुजिया डाल देंगे। तो ये देखिए गाइस, हमारा रगड़ा पैटी चाट बनके रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। उम्मीद है कि आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।